आषाढ़ महीने सूरज तीजे, मंगल बुध बलकारी हो, चंद्र से घर धरती घूमे, फिर भी तख्त हजारी हो। नमस्कार दोस्तों, आज सूर्य के भाव नंबर 3 में बैठकर देने वाले फल पर बात करते हैं। अगर आपका सूर्य यहाँ पर बैठा है तो आपका ज्योतिष के प्रति बहुत सकारात्मक रुझान जरूर होगा। आप अगर चाहे तो एक विद्वान ज्योतिष या अच्छे आचार्य बन सकते हैं। उसके गुण आप में जन्मजात है। आपकी इंट्यूशन पावर बहुत अच्छी होगी। यहाँ बैठकर सूर्य इंसान को मौत तक को रोकने की ताकत देता है और दौलत का राजा और खुद अपनी मेहनत और दिमाग से कमाकर खाने वाला बनाता है। जिंदगी में अपनी हिम्मत के बलबूते पर कठिन से कठिन काम करता है और जिंदगी में अपना मुकाम ऐसा जातक, ऐसा इंसान खुद हासिल करता है। अव्वल तो बाप दादा की हैसियत फाइनेंशियली कुछ बहुत अच्छी नहीं होती, परंतु यह बाप दादा की छोड़ी धन संपत्ति को कई गुना जरूर बढ़ाता है। उनका और अपने वंश का नाम रोशन जरूर करता है। धर्म कर्म के प्रति अपना रुझान हमेशा ऐसा इंसान पॉजिटिव रखता है और उसे दिल से निभाता भी है। मैंने अपने जीवन में सूरज 3 की कई कुंडलियां देखी हैं। मेरा खुद सालों का निजी अनुभव और लाल किताब में लिखी बातों को मैं जो अपने अनुभव से आपको बता रहा हूँ, यहाँ बैठ के जो सूर्य इस इंसान को यानी कि आपको आपके पड़ोसियों से बहुत अधिक सुखद अनुभव नहीं लेने देता है। या तो आसपास खाली जगह रहती है, या पड़ोस में उजाड़ रहेगी, या फिर पड़ोसी अधिक समय तक रहते ही नहीं, और अगर रहते हैं तो फिर उनसे कुछ मेल जोल कुछ बहुत अच्छा नहीं होता है। पर कुछ ना कुछ कमी जरूर देखी है आपके पड़ोस में। चंद्र अगर आपका खराब फल दे रहा हो तो आपको दो बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। पहला, आपके घर में दिन के समय चोरी हो सकती है, इसका आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। उसके लिए उपाय और उसके जरूरी कदम आपको अवश्य उठाने चाहिए। दूसरा, आपको खुद को चोरी का माल नहीं खरीदना चाहिए। इससे आपका सूर्य आपको नेक की बजाय बेहद मंदा फल देना शुरू कर देगा। अगर आपकी कुंडली में पापी ग्रहों की स्थिति ज़्यादा खराब हो गई हो तो उसकी पहली मंदी निशानी सूर्य आपके ननिहाल पर, आपके नानके में, आपके मामा पर देगा। उसकी पारिवारिक, गृहस्थ या माली स्थिति को बिगाड़ देगा। फिर उसे उसके बाद आप पर अपना मंदा असर फिर दिखाना शुरू कर देगा।
आपको अपने कैरेक्टर का भी विशेष ध्यान रखना बहुत अनिवार्य है। जिंदगी में आपकी अपनी ऐसी संतान जिसका जन्म दिन के समय हुआ हो या आपका कोई भतीजा, ये दोनों आपके लिए बहुत ज़्यादा भाग्यवान साबित होंगे। इनके साथ मिलकर आप किसी भी प्रकार का बिजनेस, कारोबार जो आप करेंगे ज़िंदगी में, आपको वह हमेशा नेक फल देंगे। वह कार्य आपके सामाजिक और आपके व्यापारिक और सब जगह पर नेक देंगे। अगर आप छोटी कन्याओं जो अभी ऋतुवान ना हुई हों, हम पंजाब में उनको कंजक बोलते हैं, 9 साल से छोटी लगभग सभी कन्याएं इसमें शामिल है, जो साक्षात भगवती का रूप होती हैं, उनकी सेवा से आपको अपना बुध नेक करना चाहिए। बुध का साथ आपको वैसे ही तरक्की देगा जैसे बंदर की पूंछ उसकी ताकत को बढ़ा देती है। अगर आपने अच्छी शिक्षा ग्रहण की है, अच्छे पद पर विराजमान हुए हो, तो आपकी विदेश यात्रा भी बहुत होगी और वह भी अच्छे और ऊंचे लोगों के साथ। उसका लाभ भी आपको मिलेगा और उसका यश भी आपको मिलेगा। आपकी स्पोर्ट्स में भी अच्छी रुचि होनी चाहिए। अगर ऐसी है तो देश के लिए आप जरूर खेलोगे। अगर आप खुद स्पोर्ट्समैन हैं तो देश का नाम रोशन करने की पूरी उम्मीद होगी। अब बात करते हैं सूर्य के उपाय की और करियर के संबंधित उन सब जरूरी बातों की। आपको क्या क्या उपाय करने चाहिए। आपको अपनी माँ से आशीर्वाद के तौर पर चांदी जरूर लेनी चाहिए। भतीजों की सेवा आपको करनी बहुत नेक फल देगी। माँ दुर्गा को हलवा पूरी का भोग या कंजकों को गुड़ मिठाई या हलवा पूरी का भोग आप लगा सकते हैं। चांदी का घोड़ा आपको अपने कार्य क्षेत्र में, अपने ऑफिस में, अपने घर में रखना चाहिए, इससे आपको तरक्की मिलेगी। किस तरह के बिजनेस हैं जो आपको बहुत बेनिफिट देंगे? आपको ऑकुलट साइंसेस जैसे एस्ट्रोलॉजी है, न्यूमरोलॉजी है, ऐसी सारी साइंसेस में आपको बेनिफिट मिलेगा, टैरेट वगैरह में। करियर में आपको जो मैथमेटिक्स और अकाउंट्स और कॉमर्स के साथ रिलेटेड कुछ भी बिजनेस या स्टडी है आपको फ़ायदा देंगे। ज़िंदगी में आपको कभी किसी के साथ पार्टनरशिप नहीं करनी चाहिए, ये आपको नुकसान देगी, इसका आपको खास ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में आपको ये बताया था कि कभी किसी एक ग्रह से किसी भी बात का पूरा ज्ञान हासिल नहीं होता है, उस पर मित्र और शत्रु ग्रह और उसकी राशि आदि का भी पूरा प्रभाव रहेगा जो उसके फल को बदल सकता है। अब मैं आपको दूसरी महत्वपूर्ण बात आपको ये बताना चाहता हूँ कि लाल किताब के अंदर मैक्सिमम जो उपाय हैं वो सूर्य के रहते हुए ही होते हैं, इसलिए जब तक कोई अच्छा जानकार आपको सूर्य से पहले यानी सूर्योदय से पहले या ढलती हुई शाम को या आधी रात को कोई उपाय करने को बोले तो आपको ऐसा करने से पहले दो बार सोचना चाहिए। आप खास करके किसी तरह की कोई वीडियो देखकर, कोई यूट्यूब या सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर से ऐसी कोई वीडियो देखकर ऐसा बिल्कुल हरगिज़ मत करना, ये आपके लिए बेहद ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है।
इसके साथ साथ आपको अच्छे ज्योतिष आचार्य के अनुभव का साथ लेकर ही आपको ऐसा उपाय करना चाहिए। हम ऐसी कई वीडियोस आगे पहले भी लेके आए हैं, आगे भी लेके आते रहेंगे। आशा करता हूं आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आती होंगी। हमारे साथ बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली नई वीडियोस के बारे में पता लगता रहे। जल्दी मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आशीर्वाद दीजिए। नमस्कार।